ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग इस क्वेश्चन को आंसर करें और फिर हम जो पास्ट SubjunctiveMood के बाकी कुछ यूसेज हमें डिस्कस करने बाकी रह जाते थे वो आज से हम लोग डिस्कस करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, बाकी जो पास्ट SubjunctiveMood के क्वेश्चंस रह गए थे जो हम लोग नहीं डिस्कस कर पाए, कॉन्सेप्ट्स नहीं डिस्कस कर पाए, we will discuss all those concepts in today's class. ठीक है, आज हम इस क्लास में सबको कवर कर लेंगे। Comment the answer to this question. Comment the answer to this question. I wish I dash what dash wrong with my car. Great. Hmm. देखिए, मैं आपको एक चीज और बता दूं, this question, I think this question has been asked in some question paper. ये किसी क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है, मतलब एक प्रीवियस ईयर के एग्जाम का क्वेश्चन है जो हम लोग डिस्कस करेंगे। Was and is is not an option. ठीक है, ऑप्शंस हैं knew, know, is, knew, was, had known, is, knew, is. Great. Hmm तो ये क्वेश्चन है, I wish I dash what dash wrong with my car. Great. देखिए, मैं आपको सबसे पहले ऐसा समझाता हूं। अगर हम यहां पर स्टेटमेंट यूज करें I wish, then it is clear that a situation is being supposed, being uh, imagined, which is not true. अगर हम कुछ विश कर रहे हैं तो इसका मतलब we are talking about, नमस्ते बच्चे, तो इसका मतलब we are talking about something which is not true, कुछ ऐसा जो ट्रू नहीं होगा हम उसके बारे में बात कर रहे होंगे। ठीक है, अब यहाँ पर ट्रू क्या नहीं है हमें यह भी पता करना है, because we have got two verbs in option. हमारे पास दो वर्ब ऑप्शन में, एक या आई सब्जेक्ट का जो प्रेडिकेट है, ठीक है, इसकी वर्ब नो, और एक इज. अब हमें यह सोचना है कि यहाँ पर ये पर्सन क्या विश कर रहा होगा, कि इसकी कार खराब हो जाए जो कि एक्चुअली नहीं खराब है, या इसको पता चल जाए जो कि एक्चुअली इसे नहीं पता है। तो हमें पता है कि यहाँ पे कोई भी पर्सन अगर विश कर रहा होगा तो इस बारे में विश कर रहा होगा कि जो उसको नहीं पता है वो उसे पता होता। ठीक है, तो कुल मिला के बात यह कि हम नो वर्ब के बारे में आ, मतलब हमारी जो विश है that is related to the verb know, know verb से रिलेटेड है। तो अगर ये विश हमारी नो वर्ब से रिलेटेड है तो नो वर्ब को हमें SubjunctiveMood में लिखना पड़ेगा। ठीक है, अभी जो नो है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म तो सब्जेक्ट पास्ट SubjunctiveMood को एक्सप्रेस करती नहीं है, तो ये ऑप्शन तो ऐसे ही गलत हो गया।
ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। अब अगर हम न्यू लिख देंगे, ठीक है, तो ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, पास्ट SubjunctiveMood हो जाएगा। बट हमने पढ़ा था कि जो वर्ब की सेकेंड फॉर्म होती है, जब हम उसका यूज करते हैं पास्ट SubjunctiveMood में, ठीक है, हाँ, तो वो जो पास्ट SubjunctiveMood होता है वो प्रेजेंट या फ्यूचर का इमेजिनेशन होता है। तो अगर हम यहाँ पे न्यू लिखेंगे तो अगर ऐसे हम लिख दें I wish I knew, तो इसका अंडरस्टैंड हो जाएगा बट I don't know, लेकिन मुझे नहीं पता। तो इसका मतलब ये जो कॉन्टेक्स्ट है जिसको हम इमेजिन कर रहे हैं वो प्रेजेंट का है। तो अगर प्रेजेंट का कॉन्टेक्स्ट होगा तो हमें यहाँ पे वर्ब is लिखनी पड़ेगी, ठीक है, जबकि यहाँ पे वॉज लिखा हुआ है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। अच्छा, अगर हम हैड नोन लिखेंगे तो हमने पढ़ा था कि जब हम पास्ट SubjunctiveMood का यूज करते हैं पास्ट इवेंट्स के लिए, जो हो चुके इवेंट्स हैं, तो उनके लिए हमें यूज करना पड़ता है had plus third form of the verb, ठीक है। तो अगर हम हैड नोन लिखेंगे तो इससे ये पता चल जाएगा कि जिस सिचुएशन को हम विश कर रहे हैं वो सिचुएशन प्रेजेंट या फ्यूचर की ना होकर पास्ट की है, ठीक है। मतलब मैं जो कह रहा हूँ वो ये है कि अगर हम ऐसे लिख देंगे I wish I had known, तो इसका अंडरस्टैंड मीनिंग हो जाएगा बट I didn't know, तो वो पास्ट की सिचुएशन हो जाएगी जिसको हम इमेजिन करेंगे। अगर वो सिचुएशन पास्ट की होगी जिसको हम इमेजिन कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें वॉज लिखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ तो इज लिखा हुआ है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया, ठीक है। तो हमारा सही ऑप्शन है ये न्यू is, यहाँ पर आ जाएगा न्यू, यहाँ पर आ जाएगा is. I wish I knew what is wrong with my car. अच्छा, जब हम ये लिख देंगे I wish I know I knew what is wrong with my car, तो इसका अंडरस्टैंड होगा but I don't know, but मुझे नहीं पता कि इसमें क्या मिस्टेक है। हाँ ठीक है, तो इसका आंसर हो गया बच्चे ये। अच्छा, अब काफी बच्चे रहेंगे उनका आंसर उन्होंने बी कमेंट कर दिया। मैं आपको बताता हूँ ये बी ऑप्शन जो है ना, ये भी आंसर हो सकता है। देखिए मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखता हूँ आपके लिए, I dash, एक minute, I dash what dash wrong with my car, ठीक है। अब सपोज अगर हमारा क्वेश्चन ऐसे होता I dash what dash wrong with my car, और ऑप्शन यही होते know is, knew was, had known is, knew is, तो इसमें आप क्या ऑप्शन यूज करते? फिर से समझ लीजिए, हमने एक क्वेश्चन लिखा I wish I dash what dash wrong with my car. अब हम कह रहे हैं कि अगर हम उस क्वेश्चन को वैसे ना लिख के इस तरीके से लिखते I dash what dash wrong with my car, तो इस ब्लैंक को फिल करने के लिए हम इन चारों में से कौन सा ऑप्शन यूज कर सकते थे, बताइए। हाँ, I am quite fine Rajni ji, I am fine, I am quite fine, thank you. ठीक है, आंसर बताइए।
सी ई टी को लेकर बच्चे मुझे भी, भी थोड़ी इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है, but I will discuss that in some other video. तो उस केस में पता क्या होता, अगर ये क्वेश्चन ऐसे होता I dash what dash wrong with my car, तो इस केस में ये भी आंसर हो जाता, ठीक है, और ये भी आंसर हो जाता। मतलब ये दोनों तो खैर तब भी नहीं होते, लेकिन ये दोनों ही आंसर हो जाते। तो अगर हमारा क्वेश्चन ये होता तो इसमें ये भी आंसर है और ये भी आंसर है, ठीक है। तो वहां पे जो I wish लिखा था ना, उसकी वजह से हमारा आंसर केवल डी हो सकता है। चलिए कुल मिला के I wish के साथ में जो हम पास्ट SubjunctiveMood का यूज करते हैं ये हमारा लगभग क्लियर हो गया, ठीक है, मतलब I wish का साथ में यूज क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्लास कितने बजे स्टार्ट होती है? देखिए बच्चे, जो हमारी यूट्यूब की क्लासेस होती हैं, जो मैं यूट्यूब पे सेशंस रखता हूँ, ठीक है, ये पहले से मैं स्केड्यूल कर देता हूँ एक या दो दिन पहले से, जिससे कि बच्चे जान जाएं कि क्लास कब है। और usually I have class in the evening, शाम को क्लासेस होती हैं अराउंड सेवन पी एम, जैसे आज सात बजे से स्टार्ट हुई वैसे सात बजे से ही स्टार्ट होती हैं। But we don't have classes on regular basis. अभी तक तो हम खैर रेगुलर बेसिस पे नहीं ले पा रहे हैं क्लासेस, आगे का बाद में देखा जाएगा। देखिए, it is time to it is time to call them. Second, it is time he calls them. Now tell me which of these two statements is correct. इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा नहीं करेक्ट है। जो नहीं करेक्ट है उसको करेक्ट भी करना है। देखिए मैं फिर से बता देता हूं, ये जो स्टेटमेंट्स लिखे हैं इन स्टेटमेंट्स को आप पढ़ें। It is time to call them and it is time he calls them. इन दोनों में से कौन सा सही है और कौन सा गलत है। ग्राम सचिव हरियाणा के एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, वो सॉल्व करने थे, आप प्लीज सॉल्व कर दो। आ, बेटा एक काम करो, क्या नाम है, सोनू कठवार, ठीक है, एक काम करो बेटा, ये व्हाट्सएप नंबर मैं यूज करता हूं, इस व्हाट्सएप नंबर पर उन क्वेश्चंस को आप सेंड कर दो। मैं लाइव सेशन में उनको नेक्स्ट क्लास में, आज तो नहीं करूंगा लेकिन नेक्स्ट क्लास में कर लूंगा, ठीक है। तो ये व्हाट्सएप नंबर है nine eight nine one nine nine one nine five nine. इस व्हाट्सएप नंबर पर आपके जो क्वेश्चंस हैं, कौन से एग्जाम के बता रहे हो, ग्राम सचिव हरियाणा। चलिए इंग्लिश क्या है, उसमें क्वेश्चंस क्या, तो अगर ऐसे क्वेश्चंस हैं आपको जो कंफ्यूजन है या जो जानना चाहते हो आंसर, तो उन क्वेश्चंस को इस व्हाट्सएप नंबर पे आप सेंड कर दो, nine eight nine one nine nine one nine five nine, ठीक है। And I will discuss those questions in some upcoming session. मैं किसी अपकमिंग सेशन में उन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। चलिए अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं इसमें कि सही गलत का कॉन्सेप्ट, कि हमने ये क्वेश्चन पूछा हुआ which of these two statements is correct, इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा करेक्ट नहीं है। जो करेक्ट नहीं है उसको हमें सही करना है, ठीक है। देखिए, this statement is correct and this one is not, ठीक है, वो वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, it is time to call them, ये वाला गलत। अब इसको हम सही करने के लिए इसको हमें यूज करना पड़ेगा कॉल्ड, ठीक। अब हमें ये समझना है कि जो हमने it is time he called them लिखा है, कॉल्ड क्यों लिख दिया, जबकि हमारी जो मेन क्लॉज है इसका रेफरेंस तो प्रेजेंट का है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ, देखो होता क्या है, ये जो हम क्लॉजेज यूज करते हैं, it is time, it is high time या it is about time, ये अक्सर पेपर में आते रहते हैं, आप इनका ध्यान रखेंगे। It is time, it is high high time, it is about time, in phrases का जब भी हम यूज करते हैं तो इनके बाद लिखी गई जो क्लॉज होती है, क्लॉज, ठीक है, वो क्लॉज किसी ऐसे इवेंट को रेफर कर रही होती है जो कि होना लेट हो चुका है, मतलब जिसका होना लेट हो चुका है, मतलब जो हो जाना चाहिए था लेकिन उस समय जब हम उसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं तो वो नहीं हुआ होता है। तो कुल मिला के वो सिचुएशन एक अनरियल सिचुएशन होती है, सपोज्ड सिचुएशन होती है, वो सिचुएशन सपोज की गई सिचुएशन होती है, अनरियल सिचुएशन होती है, रियल नहीं होती। जैसे अगर कोई पर्सन ये कह रहा है it is time he called them, तो इसका मतलब इस सेंटेंस को कहकर वो ये मीनिंग कन्वे कर रहा है कि उनको कॉल करने का टाइम जो है वो लेट हो गया है, मतलब जब हमें कॉल करना था तब हमने उन्हें नहीं कॉल किया, इसका मतलब we are late, ठीक है। This situation should have happened but actually hasn't, ये सिचुएशन हो जानी चाहिए थी लेकिन नहीं हुई। तो it is time, it is high time, it is about time के साथ में जो हम यूज करते हैं स्टेटमेंट, वो स्टेटमेंट भी अनरियलिटी या सपोजिशन का एक्सप्रेशन होता है, इसीलिए हमें उसको भी पास्ट SubjunctiveMood में लिखना पड़ता है। पास्ट SubjunctiveMood वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो यहाँ पे आ जाएगा कॉल्ड। चलो ये तो आ गया। अब हमें सोचने वाली बात है कि अगर यहाँ पे कॉल्ड आ गया तो फिर यहाँ पे टू कॉल क्यों आया, यहाँ पे कॉल्ड क्यों नहीं आ गया। तो उसके मैं दो वजह आपको बताता हूँ और दोनों ही वजह आपको ध्यान रखनी है। हम्म अब्रॉड स्टूडेंट्स के लिए कोर्स परचेज का अनाउंसमेंट कब करेंगे, रेजर पे का हवाले से? अरे मैं अब क्या बताऊं, मेरा फोन तो खैर यही है, लेकिन चलो मैं बाद में देख लूंगा। हमने सारी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट कर दी, सारे डॉक्यूमेंट्स जो उनको चाहिए थे वो भी हमने अपलोड कर दिए, बट उनकी तरफ से अभी वेरिफिकेशन का ना कोई मैसेज नहीं आया कि वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया, अकाउंट एक्टिवेट होने का कोई मैसेज नहीं आया। We are waiting for that, हम उसी का इंतजार कर रहे हैं बच्चे, ठीक है।
Grammar practice class next week रखेंगे बच्चे। आप लोग देखोगे तो मैंने एक इवेंट शेड्यूल कर रखा है मंडे को, मंडे के लिए एक इवेंट पहले से शेड्यूल कर रखा है, प्रैक्टिस ऑन प्रेपोजिशन। जैसे कंपटीशन जो होते हैं हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, उनमें जो प्रेपोजिशन के क्वेश्चंस आते हैं, तो उस पर बेस्ड हम एक सेशन रख रहे हैं मंडे को, लाइव होगा वो भी सात बजे से ही। तो उसमें भी हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे प्रेपोजिशन के, फिर अगले में डिस्कस कर लेंगे दूसरे, तो ये चलता रहेगा सर। हाँ हम्म चलिए, तो मैं आपको ये समझा रहा था कि ये जो हमारे स्टेटमेंट है it is time he called them, तो हमने लिख दिया। कॉल्ड लिखने की वजह ये रह गई कि जो he called them हम इवेंट लिख रहे हैं, कोई रियल सिचुएशन या मतलब प्रपोज्ड सिचुएशन नहीं है, एक सपोज की गई और अनरियल सिचुएशन है, तो इसीलिए पास्ट Subjunctive मोड वर्ब के फॉर्म में इसे लिखना पड़ा, ठीक है, जिससे कि हमारा लिसनर है वो जान जाए कि it is not true, कि ये ट्रू नहीं है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर, अब हमें समझना है कि it is time तो हमने वहां भी लिखा, तो अगर यहाँ पर हमने कॉल्ड लिखी तो वहां क्यों नहीं लिखी, तो इसके पीछे मैं आपको वजह बताता हूँ। दो वजह हैं, दोनों ध्यान रखना। पहली वजह, ये जो हमने कॉल्ड लिखा ना, ये मेन वर्ब है। ये जो हमने टू कॉल लिखा है ये इन्फिनेटिव है, ये मेन वर्ब नहीं है। तो एक तो डिफरेंस ये ध्यान रखना है। जो मूड होता है that is the form of main verb, mood main verb की फॉर्म होता है, ठीक है। जैसे प्रेजेंट Subjunctive मोड है, पास्ट Subjunctive मोड है, इंडिकेटिव मोड है, ठीक है। तो बच्चे जो मूड होता है ये मेन वर्ब की फॉर्म होती है, मेन वर्ब की फॉर्म के थ्रू मूड को एक्सप्रेस किया जाता है। ये जो टू कॉल लिखा है ये मेन वर्ब नहीं है, इन्फिनेटिव है। एक तो हम इसलिए नहीं इसको सेकंड फॉर्म में लिख सकते। एक दूसरी वजह और बताता हूँ। दूसरी वजह ये होती है कि ये दोनों स्ट्रक्चर्स जो है ना ये डिफरेंट है, इनके मीनिंग्स डिफरेंट है। इनमें केवल सिंटैक्स का ही डिफरेंस नहीं है, इनमें डिफरेंस सेमेंटिक्स का भी है, मतलब मीनिंग का भी डिफरेंस है। मीनिंग का क्या डिफरेंस है? जब हम लिखते हैं it is time to call them, तो इसका मतलब होता है it is proper time to call them. तो ये जब हम it is time के साथ में इन्फिनेटिव लिखते हैं तो ये इन्फिनेटिव एक प्रपोजल होता है, मतलब हम किसी को प्रपोज कर रहे हैं या प्रपोजल दे रहे हैं कोई काम करने का। लेकिन it is high time के साथ जब हम क्लॉज लिखते हैं, ठीक है, तो ये सिचुएशन अनरियलिटी या सपोजिशन होती है, तो इसीलिए इसको पास्ट Subjunctive मोड में लिखते हैं, उसे नहीं लिखते। तो ये अपना ध्यान देना कि it is time के साथ में अगर हम इन्फिनेटिव लिख रहे हैं, ठीक है, तब तो वो सही है। इन्फिनेटिव को आप सेकंड फॉर्म में नहीं लिख सकते, क्योंकि जो हम पास्ट Subjunctive मोड यूज करते हैं सेकंड फॉर्म में वो मेन वर्ब की फॉर्म होती है, इन्फिनेटिव मेन वर्ब नहीं होते, तो उनको सेकंड फॉर्म में नहीं लिख सकते। एक वजह। दूसरी वजह ये ध्यान रखना है कि इन दोनों स्ट्रक्चर्स में सिंटैक्स के अलावा मीनिंग का भी डिफरेंस होता है। इसका मीनिंग होता है कि कोई काम जो हो जाना चाहिए था वो नहीं हुआ, ये बताने के लिए हम इसका यूज करते हैं। क्लॉज जब हम लिखते हैं तो ये क्लॉज हम इसलिए लिखते हैं जिससे हम ये बता पाए कि ये काम होना था लेकिन हुआ नहीं है, मतलब ये ये इवेंट एक अनरियलिटी है, तो अनरियलिटी है ये शो करने के लिए हम Subjunctive मोड यूज कर देते हैं पास्ट का। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं करना है, ये एक प्रपोजल होता है कि हम अपने लिसनर को प्रपोज कर रहे होते हैं कि it is proper time to do something, ठीक है। तो ये दोनों स्ट्रक्चर्स ध्यान रखना। फिर मैंने एक और सेंटेंस लिखा, ए It is time he paid the bills. Second मैंने लिखा it was time he paid the bills. चलिए बताइए which of these two statements is not correct. It is time he paid the bills and it was time he paid the bills. Radha Radha Sharan Jha, Radha Sharan Jha भैया, टू के बाद में मैं नहीं कह रहा हूं कि हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तुमने या तो सुन लिया या किसी का कमेंट पढ़ लिया, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कि इन्फिनेटिव में हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म यूज होती है। हाँ कप्तान धाकड़ भैया बिल्कुल पॉसिबल है। ये जो हमने दो स्टेटमेंट्स लिखे हैं ना, it is time he paid the bills and it was time he paid the bills, which of these two statements which of these two statements is not correct? कौन सा इनमें से करेक्ट नहीं है, और जो नहीं करेक्ट है उसको करेक्ट कीजिए। बच्चे जो सही नहीं है वो बताइए, जो नहीं सही है उसके बारे में बताइए कि कौन सा इनमें से सही नहीं है और उसको हम कैसे सही कर सकते हैं। अब देखो कई बार बच्चों के दिमाग में ये इस तरीके की चीजें आती हैं कि जैसे अगर हमने ये लिखा है it is high time, it is time, तो ये सही है, क्या हम it was time लिख के भी सही कर सकते हैं? तो आंसर है नहीं, ठीक है। It is time, it is high time, ये एक्चुअल में प्रेजेंट की इम्प्रोबेबिलिटीज के लिए यूज होता है, प्रेजेंट की अनरियलिटीज के लिए इसका यूज होता है। It was time लिख दोगे तो इसका मतलब पास्ट की इम्प्रोबेबिलिटी को रेफर कर रहे हो, पास्ट के लिए यूज नहीं होता है, केवल प्रेजेंट के लिए यूज होता है। तो ये सही है, ये गलत है। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे इस बात का कि it is time, it is high time, it is about time का यूज हम करते हैं प्रेजेंट की सिचुएशंस के बारे में ये शो करने के लिए कि कोई इवेंट जो होना था वो लेट हो चुका है, नहीं हुआ अभी तक, ठीक है, तो वो एक अनरियलिटी है, पास्ट के लिए नहीं यूज होता है, ये ध्यान रखना है, तो पास्ट में इसका यूज ना करें। चलिए, और पास्ट SubjunctiveMood के कुछ यूजेस देखो। एक मैंने सेंटेंस लिखा a, I would rather buy a car than a bike. Second, I would rather you buy a car. ठीक है, चलिए ये दोनों स्टेटमेंट्स पढ़िए और मुझे बताइए कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, और अगर वो गलत है तो उसको कैसे हम सही कर सकते हैं। एस एस इंग्लिश लर्नर, बेटा अभी आ रहे हैं, अभी तुम्हारा क्वेश्चन है, इस पे भी आ रहे हैं and we will discuss it, हम उसको भी डिस्कस करेंगे, but before that these two questions, उससे पहले इन दोनों क्वेश्चंस को एक बार आप देखें समझें। I would rather buy a car than a bike, I would rather you buy a car. ठीक है, तो हमें इसमें यह पता करना है कि which of these two statements is not correct. ठीक है, सौरभ सिंह गलत है, ऐसे मत क्या करो, ठीक है। हाँ, ये दोनों स्टेटमेंट्स जो है इनमें से कौन सा गलत है और जो गलत है हम उसको कैसे सही कर सकते हैं। गुड, हाँ, राधे राधे बच्चे। चलिए अब देखो यहां पर समझना, ठीक है, ये देखो कोई बच्चा, इसका नंबर पहले हम ब्लॉक कर दें, तिरानवे कहाँ का होता है। देखिए अब यहां पर मेरी एक बात समझना, ये स्टेटमेंट्स दोनों आप लिखे रहने दो, मैं एक तीसरा स्टेटमेंट लिखता हूं, एक ए बी हो गया, एक सी स्टेटमेंट लिखता हूं। I would rather prefer to buy a car, correct this statement, ठीक है, बाकी तो खैर छोड़ो आप, ये स्टेटमेंट जो है ना इसको एक बार करेक्ट करो। ये जो स्टेटमेंट है I would rather prefer to buy a car, इस स्टेटमेंट को एक बार आप करेक्ट करें।
बच्चे जो थर्ड स्टेटमेंट मैंने लिखा है ना, statement C, I would rather prefer to buy a car, इसको एक बार करेक्ट करें। How can we correct this statement? I would rather prefer to buy a car. How can we correct this statement if it is wrong? अगर ये गलत हो तो हम इसको कैसे सही कर सकते हैं? जो बच्चे इसको हार्ड कह रहे हैं, वास्तव में बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बहुत इजी है। मतलब ये सबसे इजी मतलब है जो मैं पढ़ाता हूँ, ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। देखिए मैं बताता हूँ इसका क्या है आंसर। सबसे पहले एक बात आप लोग ध्यान रखेंगे, जो बच्चे ना जानते हो वो ये बात ध्यान रखेंगे कि ये जो वुड रादर हम फ्रेज यूज करते हैं ना, ये एक मॉडल फ्रेज है, ठीक है। इसका मतलब प्रेफर होता है, ये हमारी प्रेफ, इसका मतलब होता है प्रेफर, प्रेफर करना किसी चीज को, ठीक है। मतलब इंटेंशन को एक तरीके से एक्सप्रेस करती है। I would rather prefer, would rather का मतलब होता है प्रेफर। तो ये दोनों हमें एक साथ नहीं यूज करने चाहिए, वुड रादर को और प्रेफर को हमें एक साथ में नहीं यूज करना चाहिए, ठीक है। अब इसको सेंटेंस को सही कैसे करना है? अगर आपने वुड रादर यूज कर लिया तो it is expressing your preference, ये आपकी प्रेफरेंस को एक्सप्रेस कर रहा है। तो फिर अब इस प्रेफर टू को लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली ऐसे लिखिए I would prefer sorry I would rather buy a car. अच्छा, अगर आप प्रेफर का ही यूज करना चाहते हो कि नहीं भाई हमें तो प्रेफर वर्ड का यूज करना ही करना है, तो अगर उसका यूज आपको करना ही है तो आप इसको ऐसे लिख दीजिए, I would prefer to buy a car, I would prefer to buy a car, ऐसे लिख दीजिए। ऐसे लिखने से देखो क्या होगा, ये जो प्रेफर है ना ये वर्ब है, मेन वर्ब है, तो बाई को हम मेन वर्ब के तरीके से यूज नहीं कर पाएंगे इसके बाद में, तो हम उसे इन्फिनेटिव बना देंगे to buy. I would prefer to buy a car, या तो आप ऐसे लिखें या फिर ऐसे लिखें I would rather buy a car. I would rather लिखने से क्या होगा, ये जो वुड रादर है ना मॉडल है, मॉडल फ्रेज है ना, बताया था मैंने, तो चूंकि वो मॉडल फ्रेज है तो उसके साथ हमें मेन वर्ब लिखनी पड़ेगी, तो हम इसको जो बाई वर्ब है ना उसको मेन मेन वर्ब के तरीके से यूज करेंगे। मॉडल के साथ बेस फॉर्म यूज होती है तो वही बेस फॉर्म लिख देंगे बाई, ठीक है। लेकिन लेकिन अगर हम प्रेफर को यूज कर लेंगे तो प्रेफर मेन वर्ब है, तो उसके बाद हम बाई को as a main verb use नहीं कर पाएंगे, तो हम उसको इन्फिनेटिव फॉर्म में लिख देंगे। मतलब कुल मिला के बात है कि both the sentences mean the same, दोनों सेंटेंसेस का मीनिंग सेम है। आप चाहे ऐसे यूज करें या वैसे यूज करें, I would rather buy a car लिखें या I would prefer to buy a car लिखें, ठीक है।
हाँ, thank you बच्चों, जिनको ये लगता है कि मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा है, बहुत बहुत thank you. But इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए मेरा अच्छा तरीका है पढ़ाने का या नहीं है, ज़्यादा फर्क इससे पड़ना चाहिए कि हमें समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। हालांकि इसका अंडरस्टूड मीनिंग यही होता है कि if someone says that the teaching style is good, it means that he is able to get it, he is able to understand it, कि वो इसको समझ पा रहा है, उसको मतलब उसको क्लियर हो रहा है। बट फिर भी ज्यादा फोकस इस बात पे नहीं कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, ज्यादा मतलब इस बात पे कि इससे हमें कोई फायदा या नुकसान है कि नहीं। मतलब अगर कोई फायदा है तो ठीक है, नहीं फायदा है तो अच्छे होने से भी हमें क्या ज्यादा फायदा पड़ेगा। हम्म हाँ, how are you? I hope you are great. I am from Afghanistan. I like your explanation. क्या नाम है? Zia Mohammad. Zia Mohammad ji, I am quite fine और एंड thank you. अगर आपको अच्छा लगा और आपको चीजें समझ में आई, हाँ तो thank you. तो पता है क्या है, अब मैं देखिए आपको बताता हूँ, जब ये बातें आपको समझ में आ जाए, ये दोनों भी ध्यान रखना, ये पेपर में आने वाले क्वेश्चंस हैं। अब मैं वापस आपको वहीं ले जाता हूँ उसी क्वेश्चन पे, ठीक है। वो जो हमारे क्वेश्चंस थे ना, अब मैं उन्हीं पर आपको वापस ले चलता हूँ, क्योंकि हमें समझने तो वही है। देखिए यहां पर हमने वुड रादर वर्ब यूज किया, यहां पर भी वुड रादर वर्ब यूज किया, ठीक है। तो हमने कहा कि वुड रादर एक मॉडल फ्रेज होती है, ठीक है, जिसका मतलब प्रेफर होता है, जो मतलब हमारी इंटेंशन ऑफ प्रेफरेबिलिटी को एक्सप्रेस करती है। एक मिनट, ठीक है, ऐसे। तो अगर हम यहाँ पे वुड रादर लिख रहे हैं तो इसका मतलब ये हमारी प्रेफरेंस को एक्सप्रेस करने वाली एक मॉडल फ्रेज है, ठीक है, प्रेफरेंस। अच्छा, प्रेफरेंस किससे रिलेटेड है? एक्शन से। किस एक्शन से रिलेटेड प्रेफरेंस है? बाई एक्शन से। ये बाई एक्शन है, इससे रिलेटेड प्रेफरेंस की बात हो रही है। यहां भी बाई एक्शन है, इससे रिलेटेड प्रेफरेंस की बात हो रही है। अच्छा, प्रेफर करने वाला पर्सन कौन है? आई है। ये प्रेफरेंस है स्पीकर की, आई की अपनी प्रेफरेंस है, मतलब I prefer कर रहा है। क्या प्रेफर कर रहा है? To buy a car. अब देखो एक चीज हमेशा ध्यान रखना, ये मैं बहुत बार पहले डिस्कस कर चुका हूं, फिर से एक बार बोल देता हूं। अगर हम वुड रादर के बाद में डायरेक्ट वर्ब लिख रहे हैं तो ये जो प्रेफरेंस है ना, ये उसी पर्सन की हो जाएगी जिसको हमने वुड रादर से पहले लिखा है। मतलब जो आई है वही प्रेफर करने वाला पर्सन भी है और जिस एक्शन को परफॉर्म करना है उसका परफॉर्मर भी वही है। तो I would rather buy a car rather than a bike का मतलब ये हो गया कि आई की अपनी प्रेफरेंस है कि वो कार खरीदेगा, बाइक नहीं खरीदेगा। बट यहां पर देखें तो जो हमारा एक्शन है बाई, जिसको लेकर प्रेफरेंस एक्सप्रेस की जा रही है, उसका डूअर कोई और है।
अब अगर मैं प्रेफर कर रहा हूं कि कोई दूसरा पर्सन कोई वैसा काम कर ले जैसा मैं चाहता हूं, तो इसका मतलब एक्चुअली वो वैसा नहीं कर रहा होगा। भाई इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अगर मैं ये कह रहा हूं I would rather you buy a car, तो इसका अंडरस्टूड मीनिंग ये हो गया but you don't, but you want, but you don't या बट you want. भाई अगर हम किसी पर्सन से चाह रहे हैं कि वो वैसा करे जैसा हम चाह रहे हैं, तो इसका मतलब वो वैसा नहीं कर रहा होगा, तभी हम चाह रहे हैं कि वो ऐसा करे, ठीक है। तो अब ये जो लिखा गया स्टेटमेंट है ना, ये रियलिटी नहीं है, क्योंकि अगर ये रियलिटी होती तो फिर हमें ऐसा प्रेफर नहीं करना पड़ता कि कार खरीदे, और अगर हमें ऐसा प्रेफर करना पड़ रहा है कि कार खरीदे तो इसका मतलब वो कार खरीद नहीं रहा होगा, ठीक है। तो ये जो लिखा गया स्टेटमेंट है you buy a car, this statement is not a real situation, this statement is unreality, that why that's why we are preferring it. तो अगर ये अनरियलिटी है तो पास्ट SubjunctiveMood लिख दो, but I would rather you bought a car. तो ये स्ट्रक्चर्स थोड़े से बोलने में हमें अटपटे लगते हैं, थोड़े से अजीब लगते हैं, ठीक है। हाँ, कृष्णा मिश्रा, कृष्णा मिश्रा का भी कमेंट है सर, मेरा भी कमेंट देख लिया कीजिए, देख लिया बच्चे, ठीक है। हाँ, तो ये ध्यान देना कि जैसे I wish है, it is time, it is high time, it is about time है, वुड रादर है, ये कुछ ऐसी फ्रेजेस होती हैं जिनका यूज हम पास्ट SubjunctiveMood में करते हैं। ये यूं कहिए कि इनके साथ में हम पास्ट SubjunctiveMood का यूज करते हैं, ठीक। बट ये ध्यान रखना कि जब आप वुड रादर यूज करते हो तो पास्ट SubjunctiveMood का यूज तभी करना जब जिस एक्शन को प्रेफर किया जा रहा है उस एक्शन का डूअर, उसका सब्जेक्ट कोई और हो, स्पीकर खुद ना हो, ठीक है। अगर स्पीकर खुद होगा तो फिर वो जो उसकी प्रेफरेंस है वो अनरियलिटी नहीं शो करेगी, ठीक है। तो उसको पास्ट SubjunctiveMood में मत लिखना, बेस फॉर्म में लिखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर मैंने एक स्टेटमेंट लिखा, if you become rich, ठीक है, आगे कुछ भी लिखें, if you become, if you become uh, if you become a woman. चलिए बताइए which of these two statements is correct and which is not. यहां पर ध्यान देना, मैंने केवल if clause लिखी, मेन क्लॉज नहीं लिखी, क्योंकि मेन क्लॉज लिख देने से एक तो कॉन्सेप्ट रिवील हो जाएगा, कोई भी आंसर बता देगा, ठीक है। तो मैं चाहता हूं थोड़ा दिमाग पे जोर डालो और हमें मेन क्लॉज पे ज्यादा फोकस भी नहीं करना, ज्यादा फोकस भी नहीं पे करना है, ठीक है। तो if you become rich and if you become a woman, तो इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताइए। रादर एडवर्ब होता है बच्चे, रादर जो होता है ये एडवर्ब होता है।
देखिए ये जो बच्चे हैं जो पेड कोर्स लेना है और ये ऑल कोर्स चाहिए, सारा चाहिए, तो मैं आपको बता देता हूँ, हमारे ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं तो वो asec लाइव हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, उस पर है अवेलेबल, आप वहां से हमारे ऑनलाइन पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा अगर कोई दूसरी बात आपको पूछनी है तो बच्चे ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight nine one nine nine one nine five nine, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ, ये जो हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है asec लाइव नाम है इसका, इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, और नहीं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक शेयर कर रखा है, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। फर्दर अगर कुछ पूछना बताना है तो ये व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पे अपना व्हाट्सएप करके अपनी क्वेरी सजेशन को पूछ सकते हैं, ठीक है। तो बस अभी के लिए मैं इतना ही बताऊंगा, बाकी चीजें आप अपना व्हाट्सएप पे पूछ लें। हम्म if you become rich and if you become a woman, which of these two statements is not correct? ठीक है, mukherjee nagar में बेटा क्लासेस स्टार्ट होंगी फरवरी से, हालांकि हमारा ऑफिस तो अभी नेक्स्ट वीक से ही स्टार्ट हो जाएगा, mukherjee nagar में फंक्शनल हो जाएगा ऑफिस नेक्स्ट वीक से, लेकिन क्लासेस वगैरह हमें लगता है अभी इतनी जल्दी स्टार्ट नहीं हो पाएंगी because we don't have permission from the government, government से भी कोई परमिशन तो आई नहीं कोचिंग सेंटर्स को लेकर, ठीक है। चलिए बच्चे, if you become rich and if you become a woman, चलो इनका समझना, आंसर समझना। अगर हम ये लिख रहे हैं if you become rich, तो इसका मतलब हम ये सिचुएशन सपोज कर रहे हैं, but you are not. If you become rich but you are not, ठीक है। If you become a woman but you are not, दोनों का अंडरस्टूड मीनिंग यही हो गया, ठीक है। देखो फिर से मेरी बात समझना, it doesn't make sense बिल्कुल, हाँ। अब देखो अगर हम ये लिख रहे हैं if you become rich, if you become a woman, तो इसका मतलब दोनों ही स्टेटमेंट्स जो है ना ये ट्रू नहीं है। ट्रू क्यों नहीं है समझना, क्योंकि अगर ये ट्रू होते तो हमें ऐसा सपोज नहीं करना पड़ता। भाई जो इफ है इस कंजंक्शन का यूज हम करते हैं तब when we suppose a situation, जब हम किसी सिचुएशन को सपोज करते हैं, ठीक है, रियलाइज करते हैं कि अगर ऐसा हो, ठीक है।
तो यहां पर अगर हम ये लिख रहे हैं if you become rich, if you become a woman, तो इसका मतलब the listener is not rich, the listener is not a woman. कि जो लिसनर है हमारा ना तो वो रिच है ना ही वो वुमेन है, क्योंकि अगर वो रिच या वुमेन होता तो हमें ये सपोज नहीं करना पड़ता, और अगर हमें सपोज करना पड़ रहा है तो इसका मतलब वो ऐसा नहीं है। ठीक है, यहां तक आगे। अब एक दूसरी सिचुएशन देखना। एक तो ये बात हो गई कि प्रेजेंट में ये दोनों सिचुएशंस अनरियल हैं, प्रेजेंट में दोनों सिचुएशंस रियल नहीं है। लेकिन एक चीज देखना, रिच तो आदमी बन सकता है, if you become rich but you are not, लेकिन यहाँ पे एक अंडरस्टूड मीनिंग ये है but you may, you are not but you may, लेकिन तुम बन सकते हो आने वाले टाइम में। भाई मेहनत करो, कोई जैकपॉट तुम्हारा खुल जाए, कोई लॉटरी लग जाए, ठीक है, तो तुम अमीर बन सकते हो, मतलब there are chances. लेकिन ठीक है, अगर कोई पर्सन वुमेन नहीं है, हम उससे कह रहे हैं if you become a woman but you are not, तो इसका अंडरस्टूड मीनिंग यह है nor you will nor you may become, और ना ही तुम बन सकते हो। अब ये जो लास्ट वाली बात है ना, इस पे हमें ध्यान रखना है। एक तो इफ के साथ में सपोज की गई सिचुएशन ऐसी है जो अभी ट्रू नहीं है बट फ्यूचर में हो सकती है, ठीक है। अच्छा, फिर इफ के साथ सपोज की गई एक ऐसी सिचुएशन जो अभी ट्रू नहीं है और फ्यूचर में भी नहीं हो सकती। अब हमें ये पता है कि ये पर्सन जो है जिससे हम ये कह रहे हैं if you become a women, तो इसका मतलब वुमेन तो नहीं होगा, महिला तो होगा नहीं। तो अगर ये वुमेन है नहीं तो फ्यूचर में बन भी नहीं पाएगा। तो इसका मतलब ये सिचुएशन एक अनरियलिटी होने के साथ साथ में ना इम्प्रोबेबिलिटी भी है। ये जो बी एग्जाम्पल है अनरियल तो है ही है, प्लस ये इम्प्रोबेबल भी है। मतलब ये ट्रू तो वैसे भी नहीं है प्रेजेंट में, लेकिन इसके फ्यूचर में भी ट्रू होने के कोई चांसेस नहीं है क्योंकि ये सिचुएशन इम्प्रोबेबल है। तो ऐसी कंडीशंस जो अनरियल प्लस इम्प्रोबेबल होती हैं उनको आप पास्ट SubjunctiveMood में लिखा करें। वर्ब की second form became, if you became a woman you are not and you can't, ना तुम हो ना तुम बन पाओगे, ठीक है। अब इसमें आते हैं if you become rich, तो ये सिचुएशन अनरियल तो है लेकिन प्रोबेबल है। समझ में आ रही बात? अनरियल तो है तभी हमें इमेजिन करना पड़ रहा है इफ को लिखकर, लेकिन ऐसा नहीं है कि इम्प्रोबेबल है, मतलब ऐसी कंडीशन है जो फुलफिल हो सकती है, आदमी रिच बन सकता है। अगर कोई आदमी रिच नहीं है तो वो आने वाले टाइम में रिच बन सकता है। तो चूंकि ये सिचुएशन अनरियल तो है लेकिन इम्प्रोबेबल नहीं है, तो आप प्रोबेबिलिटी शो करने के लिए बेस फॉर्म लिखे रहने दो, ठीक है। लेकिन अगर ये सिचुएशन अनरियल प्लस इम्प्रोबेबल दोनों होती तो हमें इसे भी बिकेम लिखना पड़ता। तो अब मैं आपकी कहानी बता रहा हूं इफ की, कि इफ के साथ होता क्या है। इफ के साथ में हम SubjunctiveMood यूज भी कर सकते हैं पास्ट का और नहीं भी कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है कॉन्टेक्स्ट पे। किस कॉन्टेक्स्ट पे? कि इफ के साथ जो सिचुएशन हम सपोज कर रहे हैं वो सिचुएशन कैसी है।
देखो हमेशा मान के चलना है कि अगर कोई सिचुएशन आप इफ के साथ सपोज करके लिख रहे हो तो इसका मतलब ये सिचुएशन उस समय तो ट्रू नहीं होगी जिस समय उसके बारे में विश किया जा रहा है, सपोज किया जा रहा है, क्योंकि अगर वो ट्रू होते तो हमें इफ का यूज नहीं करना पड़ता। तो अगर हम if use कर रहे हैं किसी इवेंट के साथ में तो इसका मतलब जिस समय हम उसके बारे में if use कर रहे हैं उस समय वो ट्रू नहीं है। लेकिन अब वहां पे दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि वो अभी तो ट्रू नहीं है, क्या आने वाले टाइम में ट्रू हो सकती है या नहीं। अगर आने वाले टाइम में ट्रू हो सकती है तो आप उसको पास्ट SubjunctiveMood में ना लिखें, ठीक है। तो जब आप पास्ट SubjunctiveMood लिखेंगे तो उससे ये हो जाएगा कि फ्यूचर में भी नहीं हो सकती, लेकिन अगर वो फ्यूचर में हो सकती है तो आप उसको जो सिंपल वर्ब की फॉर्म्स होती हैं वैसे यूज करें। लेकिन अगर वो इवेंट ऐसा हो जो अनरियल होने के साथ साथ में इम्प्रोबेबल भी हो, ठीक है, तो फिर आप उसको पास्ट SubjunctiveMood में लिखें। आज के वर्ल्ड में सेकंड वाला भी रॉन्ग है, आपका लॉजिक फेल कर देंगे ये लोग, ये तो बदतमीज हैं आजकल, तो क्या बताएं, ये तो कुछ भी कर देंगे। चलो मैं एक दो क्वेश्चन लिखता हूं तुम्हारे लिए, आंसर बताना। देखो ये मैंने फोर स्टेटमेंट्स लिखे हैं, जरा इनके बारे में बताओ तो क्या कहना है। If you are tired, if you are dead, if he becomes my friend, if he becomes my brother. चलिए बच्चों, here are four statements. If you are tired, if you are dead, if he becomes my friend, if he becomes my brother. Which of these two, which of these four statements are, are correct and which ones are not? इनमें से कौन से correct हैं, कौन से correct नहीं है। जो correct नहीं है उनको हमें correct करना है। Comment your answers first. अपने answers को बच्चों comment करें and comment fast.
गुड। चलिए एक यहां पे देखना, if you are tired, if you are dead, if he becomes my friend, if he becomes my brother, ठीक है, इनको समझना। हम किसी पर्सन सपोज ये कह रहे हैं कि भाई अगर आप थके हुए हैं तो आराम कर लें, ठीक है, so person might be you may be, हो सकता है आप थके हुए हो, ठीक है, आदमी हो सकता है ना थका हुआ, तो ये सिचुएशन ट्रू भी हो सकती है। You may be, you may be, हो सकता है कि आप थके हुए हो, ठीक है। You are dead, you may be. अब हमें ये समझना, अब ये तो हमें पता है कि जो हमारा लिसनर है वो थका हुआ हो सकता है, it is possible, तो हो सकता है ये सिचुएशन अनरियलिटी ना हो, तो ये सही है। क्या पता ये जो हम यहाँ पे इमेजिन कर रहे हैं वो ट्रू हो, तो आप क्यों पास्ट SubjunctiveMood यूज कर दोगे जब तक आपको ना पता हो कि अनरियलिटी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर if you are dead, तो अगर हम ये कह रहे हैं if you are dead, तो मतलब हम अपने लिसनर से कह रहे हैं कि अगर तुम डेड हो, तो ऑब्वियस ही बात है अगर हमारा लिसनर है तो डेड तो नहीं होगा, तो ये स्टेटमेंट का मीनिंग गलत है। इसका तो मीनिंग हो सकता है you may be, लेकिन इसका नहीं हो सकता। इसका मीनिंग क्या होगा? इसका मीनिंग केवल यही हो सकता है बट you are not, ठीक है। तो अगर इसका मीनिंग केवल यही हो सकता है बट you are not, ठीक है, तो फिर आप पास्ट SubjunctiveMood यूज करो, were, if you were dead but you are not, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है कि इफ के साथ ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा पास्ट SubjunctiveMood ही यूज करते रहना है। इफ के साथ हमें पास्ट SubjunctiveMood तभी यूज करना है जब हमें पता हो कि ये सिचुएशन रियल ना है ना हो सकती है। लेकिन अगर वो सिचुएशन रियल हो सकती है या रियल है प्रेजेंट में, तो फिर आप पास्ट SubjunctiveMood का यूज ना करें। अब हमने लिखा if he becomes my friend, He may हो सकता है, बन सकता है आने वाले टाइम में दोस्त बन सकता है, ऐसा पॉसिबल है जो पहले दोस्त नहीं थे वो बाद में बन जाएं, या जो पहले दोस्त हैं वो बाद में दोस्त ना रहें, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है, ठीक सही है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, if he becomes my brother he may बन सकता है भाई, ये पॉसिबल नहीं है, जो भाई है सो है, जो नहीं है सो नहीं है, ठीक है। तो हमें पता है ये गलत है, ये सही है, इसका मीनिंग यही हो सकता है बट he is not, वो नहीं है भाई, और भाई बन भी नहीं पाएगा। फ्रेंड तो चलो आज जो नहीं वो कल बन सकता है, लेकिन जो भाई आज नहीं वो कल कैसे बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपको पास्ट SubjunctiveMood में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ध्यान देना कि पास्ट SubjunctiveMood का यूज आप तभी करें जब आपको ये पता हो कि वो लिखी गई सिचुएशन अनरियल है और इम्प्रोबेबल भी है। अनरियल इम्प्रोबेबल का मतलब समझना, देखो यहाँ पे अगर ना समझ पा रहे हो तो इस बात को मैं थोड़ा सा स्ट्रेस कर देता हूं अलग से, कि जब मैं कहता हूं अनरियल तो इसका मतलब we are referring to present, और अगर मैं कह रहा हूं इम्प्रोबेबल तो इसका मतलब we are referring to we are referring to future, ठीक है। अनरियल का मतलब प्रेजेंट, अगर हम किसी चीज को अनरियल कह रहे हैं तो अनरियल का मतलब है कि वो उस समय जिस समय उसकी बात हो रही है वो ट्रू नहीं है, अनट्रू है, ठीक है। और अगर हम इम्प्रोबेबल कह रहे हैं तो इसका मतलब ये फ्यूचर में भी अनट्रू ही रहेगी, ये फ्यूचर में भी रियल नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो when we say improbable we are referring to an imagination in और an unreality in future. When we say simply unreal, then it means we are referring to something which is untrue in the present. And when we say improbable, it means we are referring to something which will be untrue in the future. ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। चलिए एक एग्जांपल और लिखता हूं। If I am free, if I am free now, ठीक, C, if I get late, D, if I get late now. चलिए अब मुझे ये बताइए कि which of these four statements is correct, इनमें से कौन से फोर स्टेटमेंट्स में से करेक्ट हैं और कौन से नहीं करेक्ट हैं। जो नहीं करेक्ट हैं उनको करेक्ट करना है। चलिए ट्राई ट्राई हार्ड।
बताइए। If I am free, if I am free now, if I get late, if I get late now, which of these four statements are correct and which ones are not? इनमें से कौन से करेक्ट हैं और कौन से करेक्ट नहीं है। ये जो बच्चे एस एस सी सी जी एल का बैच स्टार्ट करने के लिए कह रहे हैं, मैंने बता देता हूं बच्चे, हमारे ऑनलाइन कोर्सेज हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन asec लाइव पे अवेलेबल हैं, आप उनको ज्वाइन कर सकते हो। सी जी एल, C P O, C H S L इनकी तो तैयारी करने वाले बच्चे हैं, सी डी एस वगैरह की तैयारी करने वाले बच्चे हैं, वो हमारे एप्लीकेशन पे स्टडी करते हैं, उस पर पेड कोर्सेज होते हैं, ठीक है। फर्दर कोई आपको जानकारी चाहिए तो मैं उससे पहले आपको दो बार इस लेक्चर में अपने व्हाट्सएप नंबर्स बता चुका हूँ, आप व्हाट्सएप नंबर पे हमें कॉन्टेक्ट करें, ठीक है बच्चे। अब देखो यहाँ पर समझना, अगर हम लिख रहे हैं if I am free, तो हम ये मान के चल रहे हैं कि पर्सन ये प्रेजेंट में फ्री नहीं होगा, तभी उसको सपोज करना पड़ रहा है, ठीक है। लेकिन जो पर्सन अभी फ्री नहीं है, ऐसा नहीं कि उसको कभी टाइम ही नहीं मिलेगा कहीं आने जाने का, फ्यूचर में उसको टाइम मिल सकता है। तो हम ये मान सकते हैं कि हो सकता है ये सिचुएशन अनरियल हो, लेकिन प्रोबेबल तो हो सकती है ना, तो ये प्रोबेबल हो जाएगी। प्रोबेबल का मतलब है फ्यूचर, कि ये सिचुएशन फ्यूचर में ट्रू हो जाएगी। तो अगर ये सिचुएशन फ्यूचर में ट्रू हो सकती है और हमें फ्यूचर को रेफर करना है, तो हम इसको एम लिखेंगे। वर क्यों लिखें? वर तो तब लिखेंगे ना जब ये फ्यूचर में इम्प्रोबेबल हो, तो हम इसको एम लिख देंगे, ठीक है। अंडरस्टूड मीनिंग क्या हो जाएगा, if I am free, if I am free I may be, मैं हो सकता है मैं फ्री हो जाऊं, ठीक है। अब यहां आते हैं, यहाँ पे लिखा है if I am free now, now लिख देने का मतलब हमने टाइम लिख दिया प्रेजेंट। तो अब यहाँ पे एक चीज समझ के चलना है, ये फ्यूचर नहीं हो सकता, ये जो इवेंट यहाँ पे इफ के साथ सपोज किया जा रहा है ना, ये फ्यूचर नहीं हो सकता, केवल प्रेजेंट रह सकता है। ये जो इफ के साथ इवेंट फ्यूचर के यहाँ पर सपोज किया जा रहा है, ये फ्यूचर हो सकता है, ये फ्यूचर नहीं हो सकता है। वजह क्या है, ये इवेंट फ्यूचर इसलिए हो सकता है क्योंकि यहाँ पर टाइम लिखा नहीं है, तो चाहे प्रेजेंट मान लो चाहे फ्यूचर मान लो, ठीक है। फ्यूचर मान लोगे तो एम सही हो जाएगा, क्योंकि जो अभी फ्री नहीं है वो फ्यूचर में फ्री हो सकता है, ठीक है। तो ये फ्यूचर की रियलिटी हो सकती है, क्योंकि ये फ्यूचर की रियलिटी हो सकती है तो पास्ट Subjunctive मोड यूज करने की जरूरत नहीं है। लेकिन इसमें हम फ्यूचर मान नहीं सकते, इसे फ्यूचर इसलिए नहीं मान सकते क्योंकि टाइम now लिख दिया गया जो कि प्रेजेंट के लिए यूज होता है।
तो इसका मतलब ये जो सिचुएशन हम यहाँ पे सपोज कर रहे हैं ये प्रेजेंट की है, फ्यूचर की नहीं है। तो अगर ये प्रेजेंट की सिचुएशन है, फ्यूचर की नहीं है, और हम इफ के साथ लिख रहे हैं, तो इसका मतलब तो ये अनरियल ही होगी, क्योंकि प्रेजेंट में तो अगर कोई पर्सन फ्री है या नहीं है तो उसको पता ही होगा ना, ठीक है। तो अगर उसे पता होगा कि वो फ्री है या फ्री नहीं है, ठीक है, तो उसको सपोज क्यों करना पड़ रहा है? और उसको अगर सपोज करना पड़ रहा है तो इसका मतलब वो ऐसी सिचुएशन को सपोज कर रहा है जो ट्रू नहीं है। तो अगर ट्रू नहीं है तो आप यहाँ पे लिखें वर्ब पास्ट Subjunctive मोड, और ये है अनरियलिटी। ध्यान देना, हम इसको इम्प्रोबेबिलिटी नहीं कह रहे हैं, हम इसे फ्यूचर नहीं कह सकते। फ्यूचर इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि यहाँ पे टाइम लिखा हुआ है प्रेजेंट का, तो ये इवेंट जो हम इफ के साथ लिख रहे हैं वो प्रेजेंट का इवेंट है, फ्यूचर का नहीं। और अगर हम प्रेजेंट के इवेंट को इफ के साथ सपोज कर रहे हैं तो इसका मतलब ये अनरियल ही होगा, ठीक है। तो ये अनरियल इवेंट है, इसीलिए हमने इसको पास्ट Subjunctive मोड में लिख दिया, ठीक है। अब यहां आ जाते हैं, if I get late, अगर मैं लेट हो जाऊं, तो मान लीजिए कोई पर्सन अभी लेट है नहीं, लेकिन वो फ्यूचर के बारे में ऐसा गेस कर रहा है कि हो सकता है लेट हो भी जाए, हो सकता है ऐसा लेट जो आदमी नहीं था वो हो सकता है आने वाले टाइम में लेट, तो ये प्रोबेबल सिचुएशन मान के ये गेट आपका सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमने लिख दिया now, now लिखने से अब हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा गॉट, क्योंकि अगर प्रेजेंट की सिचुएशन को आप इमेजिन कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है वो अनट्रू होगी, तभी आपको इमेजिन करनी पड़ रही है, तो गॉट लिखना पड़ेगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे गॉट लिखते हैं ये तब भी गलत होगा। ये आप गेट लिखो या गॉट लिखो, दोनों तरीके से गलती रहना है, ठीक है। अब हमें सोचना है कि ये गलत क्यों रहेगा, जब वहां पे वर सही हो गया तो यहाँ पे गॉट सही हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि जो गेट होती है ना, this verb, ये देखो ये दोनों लिंकिंग वर्ब है, ये जो बी की form is am are was were होती है और ये जो गेट की फॉर्म होती है, ये दोनों ही लिंकिंग वर्ब होती हैं। हालांकि बी केवल लिंकिंग वर्ब होती है, गेट लिंकिंग वर्ब के अलावा एक्शन वर्ब भी होती है, लेकिन यहाँ पे लिंकिंग वर्ब है क्योंकि इसका हमने कॉम्प्लीमेंट लिख रखा है, ठीक है। तो जब हम गेट की फॉर्म को यूज करते हैं ना लिंकिंग वर्ब के तरीके से, तो ये रेफर करती है चेंज को। अच्छा, चेंज होता है हमेशा जाके फ्यूचर में, प्रेजेंट प्रेजेंट हमारा डिफॉल्ट टाइम होता है रिपोर्टिंग का, तो अगर हम प्रेजेंट में गेट वर्ब का यूज कर रहे हैं तो इसका मतलब गेट वर्ब के थ्रू जिस इवेंट को रेफर किया जा रहा है वो एक चेंज है, और अगर हम प्रेजेंट में उसकी बात कर रहे हैं तो इसका मतलब वो चेंज होगा जाके फ्यूचर में। तो अगर वो फ्यूचर में होगा जाके तो आप नाउ तो उसके साथ लिख ही नहीं पाओगे, क्योंकि नाउ तो प्रेजेंट को, टाइम को प्रेजेंट बना देगा। तो कुल मिला के आप इसमें चाहे गेट लिखो चाहे गॉट लिखो, हर तरीके से गलत है, ठीक है। आप गेट गॉट कुछ भी लिखोगे आपका डी एग्जाम्पल गलत ही रहेगा, वो सही नहीं होगा। नाउ हटाना पड़ेगा तभी सही होगा, जब तक नाउ लिखा है तब तक आप गेट गॉट कुछ भी लिख लो वो गलत है, ठीक है, क्योंकि वो जो गेट वर्ब होती है वो चेंज को एक्सप्रेस करने वाली वर्ब होती है, ठीक है। और हमारा रिपोर्टिंग टाइम जो होता है वो डिफॉल्ट रिपोर्टिंग टाइम हमेशा प्रेजेंट होता है। अगर आप प्रेजेंट में कुछ भी रिपोर्ट कर रहे हो और कोई चेंज को रेफर कर रहे हो तो चेंज आपका फ्यूचर में आएगा। जब चेंज फ्यूचर में आएगा तो उसके लिए आप नाउ का यूज नहीं कर पाओगे, क्योंकि नाउ जो होता है वो प्रेजेंट के टाइम को रेफर करता है, ठीक है। तो डी एग्जाम्पल आप चाहो भी तो सही नहीं कर सकते जब तक नाउ नहीं हटाओगे। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि time can't be changed, time decides the tense, time के अकॉर्डिंग टेंस यूज होते हैं, टाइम को चेंज नहीं किया जाता, that is not logical, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत ही रहेगा, ठीक है। बाकी जो आपके दो थे वो सही थे और एक गलत था, उसको हमने सही कर लिया।
ठीक है, एक और question, if you are if you are if you are ready now, if they are ready now, if I am ready now। चलो अभी ये तीन ही लिखता हूं, ठीक है, आंसर बताना। If you are ready now, if they are ready now, if I am ready now, ठीक है। ये जो हमारे एग्जाम्पल्स हैं, इन तीनों एग्जाम्पल्स को पढ़ो और मुझे बताओ कि इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। बेटा बताओ, which of these three statements is or are not correct? Mohammad Imran Khan, भैया इमरान आलम, थोड़ा सा दिमाग भी लगा लिया करो, मतलब कहते हैं बोड़म वाली बातें मत किया करो, ठीक है। तुम लोग इतने लल्लू हो, थोड़ा सा एक ऐसा क्वेश्चन डिस्कस कर लो जिसमें तीन चार कॉन्सेप्ट एक साथ काम कर रहे हो तो तुम्हारी अकल कट जाती है। तो देखो एक गुड मॉर्निंग कर रहा है इतने टाइम, अबे क्यों पिट जाएगा बेटा। अबे इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर बता दो, बस बात खत्म करें, आज एक घंटा होने वाला है। देखो अब यहां पर समझना, अभी हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था if I am free now, और वो गलत हो गया था, ठीक है। तो हमने लिखा if I am ready now, तो ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर हम नाउ लिख रहे हैं तो इसका मतलब इस सिचुएशन को हम फ्यूचर तो मान नहीं सकते, मानना तो इसे हमें प्रेजेंट ही पड़ेगा। अब प्रेजेंट में अगर कोई पर्सन if का यूज कर रहा है तो इसका मतलब उसको ये सिचुएशन सपोज करनी पड़ रही है। अब यहां पर देखो इन सारे सेंटेंसेस में है क्या, सब में नाउ का यूज हो रहा है और सब में इफ का यूज हो रहा है, ठीक है। और बस डिफरेंस ये कि यहाँ पर जो हमारा सब्जेक्ट है वो सेकंड पर्सन है, यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन है, और यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो फर्स्ट पर्सन है। इतना ही डिफरेंस है। फर्स्ट पर्सन में भी सिंगुलर है आई, ठीक है। तो अगर कोई सिंगल पर्सन अपने बारे में ये सपोज कर रहा है कि अगर मैं रेडी होता इस समय या हूं इस समय, तो इसका मतलब वो रेडी होगा नहीं, क्योंकि अपना सबको पता होता है कि मैं रेडी हूं या नहीं हूं। और अगर कोई पर्सन अपने को लेकर ये फील मतलब सपोज कर रहा है कि मैं रेडी होता अगर, तो इसका मतलब ये मान के चलो वो नहीं है, बट I am not, लेकिन मैं रेडी नहीं हूं। तो अगर ये पर्सन रेडी नहीं है और ये उसकी अपोजिट सिचुएशन को एक्सप्रेस कर रहा है कि I am ready if के साथ, तो इसका मतलब ये सिचुएशन अनरियलिटी है, अनरियलिटी है तो पास्ट Subjunctive मूड वर्ब, ठीक है। अब आते हैं यहां पर, देखें तो सेंटेंस ये भी वैसे ही है, सेम एडजेक्टिव है, सेम टाइम है, बस सब्जेक्ट चेंज हो गया। यहां पर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन है, यहां पर सब्जेक्ट सेकंड पर्सन है। अब हम अपने लिसनर से या किसी और के बारे में बात कर रहे हैं कि अगर वो रेडी हो तो वो हो भी सकते, नहीं भी हो सकते। देखिए मैं रेडी हूं या नहीं हूं ये मुझे पता है, दूसरे का मुझे नहीं पता हो सकता कि वो रेडी है या नहीं, वो हो भी सकता है। If you are ready now you may be, ठीक है, if they are ready now they may be. तो हो सकता है जो इफ के साथ हम सिचुएशन गेस कर रहे हैं वो सिचुएशन ट्रू हो। भाई मैंने किसी से कहा if you are ready now let's go to market, अगर तुम अभी रेडी हो तो आ जाओ मार्केट चलते हैं, तो हो सकता है वो पर्सन रेडी हो, क्योंकि दूसरे का हम नहीं बता सकते कि वो रेडी है या नहीं है, ठीक है। अपना हमें पता होता है कि हम रेडी हैं या नहीं है। तो अपने साथ तो अगर हम इमेजिन कर रहे हैं तो इसका मतलब ये प्योर अनरियलिटी है, तो आपको Subjunctive मूड लिख ही लेना चाहिए। दूसरे के साथ में अगर आप ऐसा कुछ गेस कर रहे हो या विश कर रहे हो तो हो सकता है वो सिचुएशन ट्रू हो, आप उसके बारे में गेस कर रहे हो कि हो सकता है वो रेडी हो, वास्तव में हो सकता है रेडी हो, तो यहाँ पे पास्ट Subjunctive मूड लिखने की जरूरत नहीं है, लो सही हो गया। अब एक दूसरी चीज देखना, अगर हम यहाँ पे वर लिख दें तो क्या गलत होगा? If you were ready now तो भी सही होगा। अगर हम ऐसे लिखते हैं if you were ready now तो इसका अंडरस्टूड मीनिंग हो जाएगा बट you are not. अगर हम लिख रहे हैं if you are ready now तो इसका अंडरस्टूड मीनिंग हो गया you may be, और हमें पता है दोनों ही सिचुएशन पॉसिबल हो सकती है सेकंड पर्सन के बारे में। सेकंड पर्सन के बारे में दोनों ही सिचुएशन ट्रू हो सकती है, हो सकता है वो रेडी ना हो, हो सकता है वो रेडी हो भी, ठीक है। तो चूंकि वो सिचुएशन ऐसी है जो ट्रू भी हो सकती है तो कोई जरूरी नहीं आप पास्ट Subjunctive मूड यूज करो, ठीक है। दे के बारे में वही है लेकिन अपने बारे में नहीं हो सकता। अब मैं यहां पर एक और एग्जाम्पल लिखता हूं, डे, एक मैं डी एग्जाम्पल भी यहां पे लिखता हूं, if we are ready now, ठीक है, अब देखो मैंने कितना चेंज किया है इस सेंटेंस में, बस इतना चेंज किया है कि इन दोनों का सब्जेक्ट है फर्स्ट पर्सन, बट यहां पर सब्जेक्ट फर्स्ट पर्सन का प्लुरल है वी, यहां पर था आई। अब बताओ ये जो डी सेंटेंस मैंने लिखा है if we are ready now, ये सेंटेंस सही है गलत? सेंटेंस नंबर डी, मतलब सेंटेंस डी जो है if we are ready now, इसको हम सही माने या गलत माने? बेटा कमेंट your answers. जो हमारा क्वेश्चन डी है if we are ready now, इसको हम सही माने या गलत? ठीक है, अब देखो ये करेक्ट है, क्योंकि देखो ये हमेशा ध्यान देना है कि वी जो होता है वो प्लुरल सब्जेक्ट को रेफर करता है, बट एक्चुअल में स्पीकर कभी प्लुरल होता नहीं है, ये हमेशा ध्यान देना। नहीं सही है बेटा, ये ये जो डी है ये सही है, मैं आपको बता तो रहा हूँ, सुनो तो सही मेरी बात। देखो होता क्या है, अबे रॉन्ग रॉन्ग होता क्या है बेटा, जैसे हमें पता है कि you second person pronoun है, चाहे हमारा लिसनर एक हो चाहे एक से ज्यादा हो, हम दोनों केसेस में यू का यूज करते हैं। He she it third person के सिंगुलर प्रोनाउन है, ठीक है, दे थर्ड पर्सन का प्लुरल प्रोनाउन है। आई और वी जो होते हैं वो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन होते हैं, स्पीकर के लिए यूज होते हैं। आई जब सिंगुलर स्पीकर हो, वी जब प्लुरल स्पीकर हो। बट एक चीज अपना प्रैक्टिकली सोचो, थोड़ा सा दिमाग यूज करके, can really speakers be plural ever? क्या कभी ऐसा हो सकता है कि स्पीकर्स प्लुरल हो? ऐसा नहीं हो सकता, because whoever speaks must be a single person. If uh, multiple people start talking about something at a simultaneously, there will be no conversation possible. तो अगर एक ही साथ में दस लोग बोलने लग जाएंगे तो कोई कन्वर्सेशन हो नहीं पाएगी, क्योंकि एक बोलेगा बाकी सुनेंगे, ये तो पॉसिबल है। सारे बोलने लग जाएंगे एक सुनेगा तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसे कन्वर्सेशन नहीं हो पाती। कन्वर्सेशन तब होती है जब सुनने वाले तो बहुत हो सकते हैं, बोलने वाला एक होना चाहिए, ठीक है, मतलब आउटपुट एक आना चाहिए, इनपुट तो कई जगह चला जाएगा, ठीक है। भाई बोलना क्या है, स्पीकिंग क्या है, स्पीकर जो होता है वो आउटपुट होता है, ठीक है, लिसनर इनपुट होता है, ठीक है। तो आउटपुट का सोर्स एक होना चाहिए, इनपुट के सोर्सेज डिफरेंट हो सकते हैं, बट ऐसा नहीं हो सकता कि आउटपुट के सोर्सेज डिफरेंट हो गए, मल्टीपल हो गए और इनपुट का सोर्स एक है, तब फिर कन्वर्सेशन हो नहीं पाएगा, फ्लॉप हो जाएगा। तो भले ही हम ऐसा कह देते हो कि आई और we speaker के प्रोनाउन होते हैं फर्स्ट पर्सन, जो कि होते भी हैं, और अगर स्पीकर हमारा सिंगुलर है तो आई यूज होगा, प्लुरल है तो we use होगा, बट एक्चुअल में इसको हमें थोड़ा सा डिटेल में समझ लेना चाहिए कि स्पीकर प्लुरल प्रैक्टिकली हो नहीं सकता। स्पीकर हमेशा कोई एक ही पर्सन होगा।
वो अलग बात है कि अपने साथ ही वो अगर कुछ और लोगों को भी रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो भी यूज कर लेता है, बट एक्चुअल में बोलने वाला पर्सन एक ही होता है, बोलने वाले person multiple at a time नहीं हो सकते, ठीक है। हाँ, तो अब पता है क्या है, अगर कोई पर्सन ये कह रहा है if we are ready now, तो इसका मतलब ये थोड़ी सारे लोग एक साथ ही बोल रहे हैं, बोल तो कोई एक ही रहा है और वो बाकियों से जानना चाहता है कि हम अगर रेडी हो, बाकी कहेंगे हाँ रेडी हैं तो ठीक है, नहीं कहेंगे तो नहीं है। तो ये भी सिचुएशन पॉसिबल हो सकती है, मे बी we may be, हो सकता है हम रेडी हो, अब बाकी लोग बताएंगे जब पूछ रहे हैं उनसे, ठीक है। तो ये भी लो सही हो गया। <coughs> तो पता है कहानी क्या है, अगर हम लिख रहे हैं if you are ready now, if they are ready now, if he is ready now, if she is ready now, if it is ready now, if we are ready now, सब सही है, बस आई लिखा नहीं, गलत हुआ नहीं। जैसे ही लिखोगे if I am ready now तो तुरंत गलत हो जाएगा। तो ये मतलब एक ऐसा <laughs> कॉन्टेक्स्ट है, ठीक है, जो केवल आई के साथ गलत होगा। जैसे देखो मैं क्या कह रहा था, अगर मैं लिख दूं if I am ready now, ठीक है, if <coughs> we are ready now, if you are ready now, ठीक है, if he is ready now, if she is ready now, ठीक है, if it is ready now, if they are ready now, ठीक है, ये स्टेटमेंट्स मैंने लिख दिए। If I am ready now, if they are ready now, if he is ready now, if she is ready now, if you are ready now, if we are ready now, ये वगैरह वगैरह, ये सब सही है, ये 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 सही है, बस ये गलत है, ठीक है। तो मतलब जो SubjunctiveMood होता है ना, इसके यूजेस काफी ट्रिकी होते हैं। मतलब हालांकि मेरी कोशिश रही है कि मैं ज्यादातर चीजें आपके साथ में डिस्कस कर लूं, यूट्यूब पर ज्यादातर चीजें समझा दूं, but still there remains a lot to discuss, बहुत सब बच जाता है। ये सब चीजें जब बच्चा डाउट पूछता है, बच्चा मतलब जानना चाहता है, नई नई चीजें दिमाग में उसके आती हैं, नई नई सिचुएशंस और उसके दिमाग में आते हैं, तो वो पूछता है, तब फिर इनके एक्सप्लेनेशंस आते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें जो मैं आपको समझा रहा हूँ, ये सारी आपको दिमाग में रखनी है कि पास्ट SubjunctiveMood का यूज तभी करना है when you are sure that the situation you are referring to is unreal and improbable. If you are not sure, if you are guessing it, अगर आप उसको गेस कर रहे हो, श्योर नहीं हो उसको लेके, तो पास्ट SubjunctiveMood का यूज मत करना। पास्ट SubjunctiveMood यूज तभी करें जब आपको खूब पता हो कि ये स्टेटमेंट अनट्रू है, अनरियल है, इम्प्रोबेबल है। अगर आप नहीं श्योर हो और आप गेस कर रहे हो तो उस सिचुएशन में पास्ट SubjunctiveMood का यूज ना करें, ठीक है।
ठीक है। अच्छा, अब एक चीज और बता देता हूं, अभी क्या है, ये सारे स्टेटमेंट्स जो हैं इनमें ये सारे स्टेटमेंट्स जो आपके हैं सही है, एक को छोड़कर। If I am ready now गलत है, बाकी सारे सही हैं। अब एक दूसरी सिचुएशन देखना, अगर मैं इसमें से now remove कर दूं, अगर मैं नाउ ना लिखूं, ठीक है, अगर मैं केवल इतना लिखूं, if I am ready, if you we are ready, if you are ready, if he is ready, if she is ready, if it is ready, if they are ready, तो ये सब सही है। तब फिर इसमें सारे सही हैं, फिर कोई भी गलत नहीं है। तो अगर मैं इसमें से now drop कर दूं और केवल इतना लिखूं, if I am ready, if we are ready, if you are ready, if he is ready, if she is ready, if it is ready, if they are ready, then all these statements will be correct. तो ये सारे सही हो जाएंगे। और जैसे नाउ लिखोगे वापस इन सबके साथ में तो I am वाला गलत हो जाएगा, बाकी सारे सही हो जाएंगे, ठीक है। अब ये सही क्यों हो गए ये तुम लोग जान गए होगे पहली बात, ठीक है, नहीं जान गए होगे तो मैं बता देता हूं। अब ये इसलिए सही हो गए क्योंकि जब इनके साथ में नाउ नहीं लिखा होगा, टाइम नहीं लिखा होगा, तो हम इन्हें फ्यूचर मान लेंगे, हम इन्हें प्रोबेबिलिटी मानेंगे, हम इसे प्रेजेंट नहीं मानेंगे। हम ये मानेंगे if I am ready, अगर मैं रेडी होऊंगा तो हम इसको फ्यूचर मान लेंगे, हम ये नहीं मानेंगे ये प्रेजेंट है, तब हम इसे फ्यूचर मान लेंगे और ये सही हो जाएगा। क्योंकि मान लो कोई पर्सन अभी रेडी नहीं हूं, मैं अभी रेडी नहीं हूं, लेकिन दस मिनट बाद बीस मिनट बाद हो जाऊंगा, ठीक है, तो उस केस में ये सही हो जाएगा, ठीक है। तो खैर चलिए, एक घंटे से ज्यादा हो गया देखो आज भी, बस अब यहीं पे इतना ही रखते हैं आज के लेक्चर को। जरूरत पड़ी तो, हालांकि मुझे लगता है कि अभी कुछ बचे हुए हैं पॉइंट्स और कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करने के लिए, बट हम अगले किसी वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, पास्ट SubjunctiveMood के। तब तक ये जो हमने अभी तक SubjunctiveMood पे ये लेक्चर्स डिस्कस किए हैं, including one practice session, five lectures हुए हैं, तो इन फाइव लेक्चर्स को अपना रिवाइज करें, देखें, अच्छे से नोट्स बनाएं, समझें, और कुछ डाउट्स वगैरह हैं मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि ये जो भी बच्चे हैं जो मतलब पेड कोर्सेज के बारे में, सीजीएल या सीपीओ के बारे में पूछना बताना चाह रहे हैं या कोई भी अपना डाउट वगैरह है, तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine eight nine one nine nine one nine five nine, इस पे पूछिए। एंड देखिए मैं इस बात को इंसिस्ट करता हूं कि आप व्हाट्सअप का यूज करें, कॉल्स ना करें। अननेसेसरी कोई कॉल करेगा तो मैं सही बताऊं ब्लॉक कर दूंगा, फिर उसके बाद में तुम अपना सर पटकते रहना, ठीक है। तो व्हाट्सएप पर मैसेज करें, जो लॉजिकल रैशनल क्वेश्चंस होते हैं मैं उनको रिप्लाई कर देता हूं, बच्चों को जरूर रिप्लाई कर देता हूं, ठीक है, हाँ। लेकिन व्हाट्सएप पर यूज करें, आपको पेड कोर्सेज से रिलेटेड या सीजीएल से रिलेटेड या बैंक पीओ या सीडीएस से रिलेटेड कोर्सेज के बारे में कुछ पूछना बताना है, ठीक है, कोई जानकारी चाहिए, कोई क्वेश्चन है एक आधा पूछना चाहते हो, तो ये व्हाट्सएप नंबर अपना सेव कर लीजिए, nine eight nine one nine nine one nine five nine. I use the WhatsApp of this number, ठीक है। व्हाट्सएप करें, कॉल्स अननेसेसरली ना करें, I will block the number, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस बच्चों अब इतना ही, ठीक है। अच्छा माथा घुमा दिया, हाँ तो ठीक है, माथा घुमा दिया, थोड़ा अपना सिकंजी विकंजी पियो। चलो अब ठंड बहुत हो गई, मैं भी घर निकलता हूँ। Bye everybody, good night.